हेलो स्टूडेंट्स, आज 30 December 2018 है और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूं। जो लोग पहली बार हमारे चैनल पे आ रहे हैं, डेली सबसे पहले करंट अफेयर देखने के लिए हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए और इस तरह के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आज के करंट अफेयर का पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। करंट अफेयर के साथ साथ जो भी इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट होंगे वे सभी हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो देखने के बाद पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, स्कूली छात्रों के लिए किस मंत्रालय ने साइबर सुरक्षा पर छात्रों के लिए एक विशेष पुस्तिका नामक पुस्तक जारी की है? ये जो है पुस्तक का नाम है, तो किस मंत्रालय ने इसे जारी की है? गृह मंत्रालय ने। ऑप्शन ए राइट आंसर है। यह पुस्तक छात्रों को साइबर सुरक्षा के विभिन्न पहलुओं के बारे में जानकारी प्रदान करेगी। गृह मंत्री कौन है प्रेजेंट टाइम में? राजनाथ सिंह है। ऑप्शन में और भी मंत्रालय दिख रहे हैं, उसके मंत्री कौन है? मानव संसाधन विकास मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर। महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं मेनका गांधी। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने प्याज का उत्पादन करने वाले किसानों के लिए निर्यात प्रोत्साहन 5% से बढ़ाकर कितना कर दिया है? 5% से बढ़ाकर दोगुना कर दिया है 10%। ऑप्शन बी राइट आंसर है। जुलाई से पहले ये 0% था, जुलाई में 5% कर दिया गया निर्यात प्रोत्साहन, अब जाकर 10% कर दिया गया है, सीधा दोगुना 5% का। ये निर्यात प्रोत्साहन क्या है इसके बारे में जानिए। निर्यात प्रोत्साहन कार्यक्रम किसानों को सरकार से क्रेडिट प्राप्त करने के लिए अनुमति देता है, जिसका उपयोग किसान विभिन्न करों का भुगतान करने के लिए कर सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, Balkan athlete of the year 2018 के विजेता कौन बने हैं? इसके विजेता बने हैं Luka Modric. Option C right answer है। ये कौन है? क्रोएशिया के प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी हैं लुका मोड्रिक। इसी तरह से Balkan athlete of the year के विजेता बनने वाले दूसरे खिलाड़ी बन गए हैं। पहले खिलाड़ी थे जिन्हें उन्नीस सौ चौरानवे में इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वे कौन थे? बुल्गारिया के हिस्टो एस्टोइको उनका नाम था। लुका मोड्रिक के बारे में एक चीज और जानिए, बैलोन डी और पुरस्कार 2018 के विजेता भी हैं लुका मोड्रिक। क्रोएशिया के खिलाड़ी हैं। क्रोएशिया उप विजेता टीम है फीफा वर्ल्ड कप 2018 का और विजेता टीम है फ्रांस। अगला क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के एक्टिंग मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? इसके एक्टिंग मुख्य न्यायाधीश बने हैं Chagari Praveen Kumar. Option D right answer है। एक्टिंग मतलब होता है अस्थायी, इन्हें कभी भी हटाया जा सकता है। छागरी प्रवीण कुमार जो हैं आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के सीनियर जज हैं। 1 जनवरी 2019 से अपना पदभार संभाल लेंगे।
हाल ही में ध्यान रखिएगा, आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट जो है भारत का 25वां हाईकोर्ट बना है। इसके पहले 24 हाईकोर्ट थे पूरे भारत में। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश का पहले एक ही हाईकोर्ट हुआ करता था, हैदराबाद उच्च न्यायालय, लेकिन अब आंध्र प्रदेश का अपना हाईकोर्ट हो गया है जिसका नाम है आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट और ये अमरावती में स्थित है। अब हम बात करेंगे आंध्र प्रदेश के बारे में। सबसे पहले मैप देखिए, ये रहा आंध्र प्रदेश। क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवां सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या की दृष्टि से दसवां सबसे बड़ा राज्य है। पांच राज्यों से सीमा टच करती है, ओडिशा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक तथा तमिलनाडु। गठन हुआ था 1 नवंबर 1956 को। राजधानी अमरावती है। मुख्यमंत्री हैं एन चंद्रबाबू नायडू। यहाँ के गवर्नर हैं ई एस एल नरसिम्हा। ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दोनों राज्यों के राज्यपाल हैं। लोकसभा सीट की संख्या 25, राज्यसभा सीट की संख्या 11, विधानसभा सीट की संख्या कुल 176 है। एक सीट पर वहाँ का राज्यपाल मनोनीत करता है। विधान परिषद भी है जिसकी सीट की संख्या अंठावन है। जिलों की संख्या 13। साक्षरता दर है 2011 की जनगणना के अनुसार सड़सठ दशमलव जीरो दो प्रतिशत। लिंगानुपात है नौ सौ तिरानवे, ये भी 2011 की जनगणना के अनुसार। लोक नृत्य है कुचिपुड़ी। नेशनल पार्क है वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क तथा पापीकोंडा नेशनल पार्क। बांध के बारे में बात करें तो श्रीशैलम बांध, अलामाती बांध, बसवा सागर बांध, ये तीनों बांध कृष्णा नदी पर हैं। अगला क्वेश्चन है, आरबीआई की रिपोर्ट के अनुसार धोखाधड़ी में शामिल होने के लिए कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई करने वालों की सूची में कौन सा बैंक शीर्ष पर है, यानी पहले स्थान पर है? आईसीआईसीआई बैंक पहले स्थान पर है। ऑप्शन ए राइट आंसर है। लगभग सभी बैंकों ने 2015 से 2017 के दौरान यानी तीन वर्षों में अपने ही कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई किया। उन कर्मचारियों की संख्या कितनी है? तेरह हजार नौ सौ उनचास। और इतने कर्मचारियों में से अकेले आईसीआईसीआई बैंक जो है 2236 अपने ही कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई किया है धोखाधड़ी के मामले में। अब हम यहाँ पर आरबीआई और आईसीआईसीआई बैंक दोनों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आरबीआई के बारे में जानिए। यह भारत का केंद्रीय बैंक है। इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को की गई थी। राष्ट्रीयकरण यानी नेशनलाइजेशन हुआ था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। हेडक्वार्टर है मुंबई में। गवर्नर है प्रेजेंट टाइम में शक्तिकांत दास और ये हाल ही में गवर्नर बने हैं। आरबीआई के ये 25वें गवर्नर हैं। इसके पहले उर्जित पटेल गवर्नर थे, वे 24वें गवर्नर थे, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। अब बात करेंगे आईसीआईसीआई बैंक के बारे में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे को की गई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में है। चेयरमैन है Girish Chandra Chaturvedi, MD and CEO हैं संदीप बख्शी।
यहाँ पे टाइपिंग का मिस्टेक है, संदीप बख्शी होगा, संदीप नहीं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, 28 दिसंबर को केंद्रीय कैबिनेट ने कितने केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम को स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध के लिए मंजूरी प्रदान की है? कितने? सात। ऑप्शन बी राइट आंसर है। सीपीएसई जो आप देख रहे हैं इसका इंग्लिश में फुल फॉर्म होगा सेंट्रल पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज। तो सात ऐसे उद्यम की मंजूरी दे दी है केंद्रीय कैबिनेट ने। प्रधानमंत्री मोदी की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट ने ये मंजूरी दी है। अच्छा, ये सात उद्यम कौन कौन से हैं? Telecommunication telecommunication consultant limited, RailTel corporation India limited, national seed corporation India limited, Tehri hydro development corporation limited, water and power consultancy service limited तथा अरावली जिप्सम और मिनरल्स लिमिटेड। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की पुलिस सभी मलखानों का डिजिटलीकृत करने वाली देश की पहली पुलिस बन गई है? दिल्ली की police. Option C right answer है इसका। आप यहाँ पे जो मलखान देख रहे हैं, ये मलखान होता क्या है? राज्य के हर पुलिस स्टेशन में जब्त किए गए हथियार और गोला बारूद रखने के लिए एक कमरा होता है, उसे ही मलखान कहा जाता है, ठीक है। तो मलखानों को डिजिटलीकृत करने वाली दिल्ली पुलिस जो है देश की पहली पुलिस बन गई है। अब हम बात करेंगे दिल्ली के बारे में। सबसे पहले दिल्ली का मैप देखिए। भारत का केंद्र शासित प्रदेश है। क्षेत्रफल के दृष्टि से इकतीसवां सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या की दृष्टि से तीसवां सबसे बड़ा राज्य है। इसके पहले के वीडियो में मैंने बता दिया था कि दिल्ली क्षेत्रफल की दृष्टि से तीसवां और जनसंख्या की दृष्टि से इकतीसवां, लेकिन ये अपोजिट है, एडिट कर लीजिएगा, ये मिस्टेक हुआ था। क्षेत्रफल की दृष्टि से इकतीसवां नंबर पर है और जनसंख्या की दृष्टि से तीसवां नंबर पर है, ठीक है। दो राज्यों से सीमा टच करती है, वो है हरियाणा तथा उत्तर प्रदेश। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, गवर्नर हैं अनिल बैजल, मुख्य न्यायाधीश हैं राजेंद्र मेनन। लोकसभा सीट की संख्या सात, राज्यसभा सीट की संख्या तीन, विधानसभा सीट की संख्या सत्तर, जिलों की संख्या ग्यारह है। साक्षरता दर है यहाँ की छियासी दशमलव दो एक प्रतिशत दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार, और लिंग अनुपात है यानी सेक्स रेशियो आठ सौ अड़सठ। अगला क्वेश्चन है, 28 दिसंबर को कंबोडिया में आयोजित Asia South East International Short Film Festival 2018 में सर्वश्रेष्ठ लघु वृत्त फिल्म का पुरस्कार किसे मिला?
तो इस फिल्म का नाम है finding beauty in garbage. Option D right answer है। यह फिल्म असम के डिब्रूगढ़ जिले में कचरे पर आधारित यह फिल्म है। मात्र सात मिनट की फिल्म है और इसके निर्माता निर्देशक हैं सत्यम दत्ता। नोट कर लीजिएगा। कंबोडिया में इस फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया था। कंबोडिया के बारे में जानिए। सबसे पहले मैप देखते हैं। यह है विश्व का मैप। कंबोडिया म्यांमार के पास है, म्यांमार और थाईलैंड के पास है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके पास में वियतनाम भी है। ये 26 नंबर जो आपको लिखा हुआ दिख रहा है यही है कंबोडिया, ठीक है। इसकी राजधानी है फ्नोम पेन और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं हुन सेन। मुद्रा चलती है रियल। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने टेहरी झील में सी प्लेन चलाए जाने की प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? उत्तराखंड की सरकार ने। ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका। उड़ान योजना के तहत यह पहल शुरू की गई है। टेहरी झील है उत्तराखंड में, उसी में सी प्लेन जो है वो चलाया जाएगा। उड़ान योजना कब लॉन्च किया गया था? 21 अक्टूबर 2016 को। उड़ान योजना के तहत आम लोगों को सस्ते दर पर हवाई जहाज यात्रा की सुविधा प्रदान करना है। उत्तराखंड आंसर है। अब हम उत्तराखंड के बारे में जानेंगे। सबसे पहले मैप देखिए। ये रहा उत्तराखंड। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का 19वां सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या की दृष्टि से 20वां सबसे बड़ा राज्य है। अगर बात करें कितने राज्यों से सीमा टच करती है तो यहाँ पे बहुत सारा कन्फ्यूजन है। मुझे भी कन्फ्यूजन है और बहुत सारे स्टूडेंट्स लोगों का भी कन्फ्यूजन है, ठीक है। कोई भी आधिकारिक रूप से मुझे ये नहीं मिल रहा है कि यहाँ पे आखिर प्रॉब्लम है क्या। सर्च किया जाता है कि उत्तर प्रदेश का बॉर्डर किन राज्यों से टच करता है तो हिमाचल प्रदेश मिल जाता है। अगर हरियाणा का सर्च किया जाता है तो उत्तराखंड से मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं कि अगर हरियाणा का बॉर्डर उत्तराखंड से टच करेगा तो उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश का टच नहीं करेगा। अगर उत्तर प्रदेश का हिमाचल प्रदेश से बॉर्डर टच करता है यहाँ पर तो हरियाणा और उत्तराखंड का टच नहीं करेगा। वहाँ पे बहुत सारा कन्फ्यूजन है। मैंने बहुत सारे रिसोर्सेज से पता किए लेकिन वहाँ पे भी कन्फ्यूजन रह रहा है। तो आप में से कोई भी स्टूडेंट्स अगर इन क्षेत्रों से बिलोंग करता है, इन क्षेत्रों का रहने वाला है, उसको बेटर पता होगा कि किस राज्य की सीमा किससे टच करती है या नहीं करती है। तो अगर आप इन क्षेत्रों से बिलोंग करते हैं तो प्लीज़ आप मुझे टेक्स्ट करिए इंस्टाग्राम पे, या फिर कोई भी स्टूडेंट्स है जिसके पास ऑफिशियली इन्फॉर्मेशन है या आधिकारिक रूप से एनसीईआरटी बुक का कुछ इन्फॉर्मेशन है तो आप इमेज निकालकर मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर शेयर करिएगा। मेरे साथ साथ बहुत सारे स्टूडेंट्स लोगों का कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं उत्तराखंड का गठन कब हुआ था। 9 नवंबर 2000 को गठन किया गया था उत्तर प्रदेश से अलग करके। मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, गवर्नर हैं यानी राज्यपाल बेबी रानी मौर्य। लोकसभा सीट की संख्या 5, राज्यसभा सीट की संख्या 3, विधानसभा सीट की संख्या 71, जिलों की संख्या 13 है। साक्षरता दर है यहाँ की अठहत्तर दशमलव आठ एक प्रतिशत। लिंगानुपात है नौ सौ तिरसठ। दोनों आंकड़ा 2011 की जनगणना के अनुसार हैं।
मुख्य न्यायाधीश हैं यहाँ के रमेश रंगनाथ। लोक नृत्य है बरादा नाती, भोटिया, झोरा, शोटिया, पांडव नृत्य तथा लांगवीर नृत्य। नेशनल पार्क है Jim Corbett national park, Gangotri national park, Rajaji national park, valley of flower national park, Govind national park तथा नंदा देवी नेशनल पार्क। प्रसिद्ध बांध है यहाँ पर टेहरी डैम, मनेरा डैम तथा कोटेश्वर डैम। भागीरथी नदी पर है लखवार बांध जो है ये भी डैम है, बांध को ही डैम कहा जाता है। यमुना नदी तथा धौली गंगा बांध है धौली गंगा नदी पर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस जिले ने नीति आयोग द्वारा जारी आकांक्षा जिला कार्यक्रम की दूसरी डेल्टा रैंकिंग के तहत सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है, यानी पहला स्थान पर है? ये जिला का नाम है विरुधुनगर, विरुधुनगर तमिलनाडु में है ये जिला, ठीक है, ऑप्शन बी राइट आंसर। 27 दिसंबर को नीति आयोग के उपाध्यक्ष अमिताभ कांत ने देश के सबसे पिछड़े जिलों की दूसरी डेल्टा रैंकिंग जारी की। तो सबसे पिछड़े जिलों की सूची में विरुधुनगर जो कि तमिलनाडु में है, ये दूसरी डेल्टा रैंकिंग में पहले स्थान पे है, ध्यान रखिएगा। अब हम यहाँ पे नीति आयोग के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग की जगह पर इसकी स्थापना की गई थी। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है और प्रेजेंट टाइम में इसके अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार। और सीईओ यानी मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं अमिताभ कांत हैं। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करना। कल के वीडियो का चलिए आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, 27 दिसंबर को 12 दिवसीय प्रसिद्ध द्विजिंग महोत्सव का आयोजन कहाँ शुरू हुआ है? तो सभी लोगों ने इसका आंसर सही दिया था, असम में शुरू हुआ है। ऑप्शन ए राइट आंसर था। दूसरा क्वेश्चन था, 2011 की जनगणना के अनुसार असम की साक्षरता दर कितनी है? लगभग सभी लोगों ने आंसर सही दिया था, कुछ लोगों ने मिस्टेक कर दिया था। सही उत्तर था बहत्तर दशमलव एक नौ प्रतिशत ऑप्शन बी, लेकिन कुछ लोग कुछ और डाटा दिखा रहे थे, तो हो सकता है उनके पास कुछ मिस्टेक वाला डाटा मिल गया हो। ध्यान रखिएगा, जब भी मैं इस तरह का कोई आंकड़ा बताता हूं तो 2011 की जनगणना के अनुसार, बीच बीच में 2014 में, 15 में अन्य संस्थाओं द्वारा भी जनगणना किया जाता है, तो वो लोग भी अपना रिपोर्ट डालते हैं, तो वो नहीं देखना है, अपने को देखना है 2011 की जनगणना के अनुसार, जो 10 वर्ष पे एक बार जनगणना होता है। अगला जनगणना 2021 में होगा। अब चलिए आज का प्रश्न है, पहला है, किस आईआईटी संस्थान ने भूकंप आने से करीब एक मिनट पहले लोगों को अलर्ट करने वाला वार्निंग सिस्टम बनाया है? दूसरा क्वेश्चन है, पंजाब में विधानसभा सीट की संख्या कितनी है? दोनों का आंसर कमेंट कर दीजिए। कल के वीडियो में इसका आंसर बता दूंगा। जो लोग नए हैं हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए। डेली पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। किसी भी तरह का कोई भी सुझाव हो, सजेशन हो, तो आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पे ज़रूर शेयर करें।